हेलो रिबड़ी मुझे काफी लोग पूछते हैं कि अंक्यलाजिंस पॉंडिलेटिस में क्या सही में रिजर्ट मिलता है एंड इस वेरी डिफिकल्ट बहुत मुश्किल हो जाता समझाना कि रिजर्ट जरूर मिलता है क्यों नहीं मिलेगा उसमें से कुछ केसला आप से एक पेशन्ट वह काफ़ी स्टिफ हो चुके थे नेक भी हो गी दीजर्ट बीन वह गया था दोनों पीट सब इन वह वह गए थी और स्टिफ हो गया था काफी और अब्वेस उनको बिलीव नहीं था खुद एक डॉक्टर थे और उनका उन्हें तो ऐसा लगता था कि उन्हें सब कुछ पढ़ लिया कि सब कुछ पढ़ लिया क्योंकि पहले ही डॉक्तर उपर से गूगल पर सारी इंफॉर्मेशन जितना अवेलेबर गूगल पर सब कुछ पढ़ लिया था सो बिलीव करने का सवाल नहीं था जन्रेलिख को है पेशन्स है उन्हें भी लगता है कि उन्हें सब पता है फिर तो डॉक्टर थे तो मैंने गहां कि ठीक है आपको लगता है कि आप ठीक हो ही निग प्रण करता है कि आप ठीक नहीं फिर आगे क्या प्लान है उन्हें क्या प्लान क्या अभी तो मैं ले रहा हूँ बायोजिक्स भी ले लिया कुछ हुआ नहीं यह फिर भी आगे क्या प्लान है इसे आगे क्या होने वाना है इसे वाली अग्री पिस गाना है क्या होता है इस नो तो मैंने खाना दिखी आपके पास जितना आप कर रहे हैं या कर चुके है उससे चांसेज आपको है टीबी होने के इसके जाए किड़नी खराब होने के इसके अलाव भी बहुत रिस्क है वह रिस्क है हाट इन्वाल होता है इस तरह खिंप इन्वालमेंट तो होता है कि तो उन्हें कहा कि सर अब आगे कुछ लिए करने के लिए या मेरी परिक्षा लेने आए है कि सही में कुछ कर सकता हूं क्या अगर परिक्षा लेनी है तो रास्ते कि टीट्मेंट जॉइन कि कि यह नुब यह नहीं पॉसिबल है अगर यह पॉसिबल नहीं होता तो पूरे व्रेल से पैचेंट क्यों आते और हुज दिभान्ग्लादेश से पैचेंट यहां पर आ था इसी टेबल पर बैठके मैं उससे बात की नापभूर है थाइलेंड से पैचेंट इसी केबिन में आया था और मैंने बात की थी अगेन कैंसर का पिशन था दूसरा जो था बैंगलादेश से जो है वह वांग और माउट तू मौट पब्लिसिटेस आ रहे है वह कि मने साइन्टिफिक ले सब समझा दिया था कि किस तरह से माइंड बीमारी क्रिएट कर सकता है देखिए वो डॉक्टर थे मैं आपको बुछता हूँ क्या माइंड बीमारी क्रियेट कर सकता है आपको रह लगता हैं यह मैं दूसरा क्या स्टेस से व इप्टी जैसे भीमारी हो सकती है तुम संभानें है यह सर हो सकता है तोMMस आप मैं कि बीमारी होती है टेंशन से बीमारिया होती है इसलिए रिसर्चर्स ने बताया है कि 85-90 परसेंट बीमारिया मनोशारिरिक होती है साइको सोमाटिक होती है मतलब मैंड से शुरू होके बॉडी पर जाती है डूए अगरी डॉक्टर थे वो उनका सहां बात तो सही है मैंने कहा कि अगर आपकी भी विमारी है तो 90 परसेंट चांस यह भी साइको सोमाटिक है बोले से तो और फिर भी बिलहांस हो तो सकता है क्यों मैंने भी देखा है कि जब भी मेरा मूर अच्छा नहीं होता यह जब भी नर्वस होता हूँ डिप्रेश होता हूँ तो मेरा पेन जरूर बढ़ता है जादा होता है उस दिन मैंने और राइट इसी का मतलब है इसी का सबूत है कि जब भी आपका मूर ठीक नहीं रहेगा आपका माइंड एक लो स्टेट में रहेगा पेन बड़ेगा मतलब माइंड का और आपके डीजिस का तो सम्मन्द है बुले सरियस? ये अज पूरण डैट तो मैंने आका फिर आपकी बीमारी का मानसिख सर्मन्द है मनो शरीरिक बीमारी है तो आपने आस तक जितना इलाज किया वो तो अच्छत defeat हुआ बुछे सरियस इस इस आफ एट अगर बीमारी का सारा इलाज शाहिर्क किया है मनोशारीरिक है ना चाहिए वो लेसल लोग वह भी नहीं है मनोशारीरिक तो आपके पास मौका है मनोशारीरिक इलाज करने का आखरी मौका है धिकि मैगजियुण जोईंट्स इन ओर हो चुका है अभी आप दो-चार सरजरिस करांगे और्गन ट्रांस्पलेट जोईंट ट्रांस्पलेंट करांगे क्या सरजरी पहले करनी चाहिए या पहले मेडिकल इलाज करना चाहिए तो सिधी है कि पहला इलाज तो मेडिसीन से कोशिश करनी चीए आप क्या कर रहे हैं इसलिए अगर यहां पर आए हूँ कोई options ही नहीं है भी आप सब कुछ यूज कर चुके हैं आप वो सारा इलाज कर चुके है जो दुनिया का हर कोई कोई result नहीं है side effect है बट फिर भी क्यों हर कोई वही इलाज को आखरी इलाज समझता है मुझे वह इलाज करने से problem नहीं है आपके वह इलाज को आखरी रास्ता समझने से जरूर क्योंकि उसलाज को यहां सब्सक्राइब करता है फिर नहीं हुआ नहीं रहता है और अगर बीमारी कभी ठीक नहीं होती तो क्या आपका आपके लाइफ के लिए एक फर्स नहीं बनता टी एक बार सही Psychology करके देख ले एक बार आप मुल कारणों का इलाज करके देख ले एक बार वो इलाज करके देख ले जिसमें बिमारी को रिवार्स करने की और क्या ऐसा नहीं होना ची यह इधना बोलने के बाद रुन ने जोइन किया and he joined very very immediately फिर हमने केस्टिकिं की and today he is very happy he is 70% better without steroids, without painkillers कोई गोली नी खाने पड़ती and 70% relief is amazing relief without a painkiller, they are not taking painkiller and I am not giving painkiller so that's an amazing relief, हमने उनके mind पे काम किया कुछ एक treatment protocol दिया जिससे उनके genes पे काम किया medicine दी जो अंदर से genetic tendency को reverse कर सकती है और सबसे मजे की बात अब बहुत खुश है because अब उन्हें result देखना शुरू हो गए इससे हमें एकी सीखने को मिलता है कि कोशिश अगर आपने नहीं की तो result तो zero मिलेगा और कोशिश की, पूरे शिद्दत से कोशिश की 80-90% तक chance से आपको reverse होने के दो option से आपके पास 0% के लिए हार मान के बैट जाए या 80-90% के लिए एक बार पूरा जोर लगा कर आखरी कोशिश कर लीजिए हो सकता है यही से जिन्दगी बदलना शुरू हो जाए एक मांसी नाम की दश्रत मांशीर की मूवी आई थी मूवी जाए था कि भगवान के बरोसे मत कर लाइसा हो सकता है कि भगवान ही आपके बरोसे बैटा हो कि यह जनेटिक इलाज शुरू करे और मैं इसको रिलिव दे दू थैंक यू गाइस थैंक यू वेरी मच इस वीडियो पर रेने के लिए जादा से जादा मातरा में इसे शेयर कीजिए इंटरनेट की खराबी के करद थोड़ा सा वीडियो कॉलिटी अच्छा नहीं है या बट फिर भी मैं चाहूंगा जादा लोगों से आप शेयर कर सके तो जरू कीजिएगा एंड इसी के साथ मैं यही पर आपको गुड़नेट बोलते हुए बाई बाई टेक केर बोलते हुए इस वीडियो से विदा लेता हो थैंक यू दन्यवाद